Kolkata में आपने तो भूतनाथ मंदिर का नाम सुना ही होगा, पर क्या आपने कभी मोटा महादेव के बारे में सुना है? मोटा महादेव का मंदिर आज से लगभग साढ़े तीन सौ साल पहले एक बंगाली ज़मींदार के द्वारा बनाया गया था। हालांकि मैं आपको बताना चाहूँ कि हर सोमवार की तरह इस सोमवार भी जैसे भूतनाथ में झमझमाते हुए भक्तों की भीड़ लगी है, वहीं पर मोटा महादेव में भी भक्तों की भीड़ लगी है। चलिए अंदर चलते और आपको दिखाते हैं कि ये जो मंदिर साढ़े तीन सौ साल पुराना है, इसकी अभी दशा कैसी है। चलिए आपको ले चलते हैं मंदिर के पीछे की तरफ और वहाँ की भी हालत दिखाते हैं। ये जो पूरा मंदिर है वो पूरा पुराना हो चुका है, ना ही इसमें कोई पेंट है, ना ही कोई नई तरीके की ईंट की इसमें आ, लगाई गई है। हालांकि देख सकते हैं कि जो यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो पत्थर के जो हालात है, जो पूरा काला पड़ चुका है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मंदिर पूरा पेड़ के जड़ों से पूरा घिरा हुआ है। मैं कैमरामैन को कहना चाहूँगी कि ऊपर तक थोड़ा दिखाए, ऊपर में जो पेड़ है ये पूरा मंदिर से सटा हुआ है। साथ ही जो पेड़ की जड़ें हैं वो पूरे मंदिर के आसपास घिरी हुई है, ना कि केवल पीछे की तरफ बल्कि आगे की तरफ से भी पूरी जड़ें पेड़ की जो है वो मंदिर को जकड़ के रखी है। ऐसा यहाँ के पुरोहित से बात करवाते
Bengali था जमींदार, वो प्रतिष्ठा किया है बाबा को साढ़े तीन सौ साल का पहले। हाँ, तब से हमारा बाप दादा इसका सेवा करने हैं। इसका महिमा बहुत है, बहुत आदमी को अच्छा हुआ है।
हैं, साथ ही कुछ लोगों से भी बात करवाएंगे और पूछेंगे कि क्या विशेषता है इस मंदिर की।
मंदिर की विशेषता तो हम लोग कुछ गुणगान कर नहीं सकते हैं, इनकी विशेषता बहुत है। इस मंदिर में कभी कोई कुछ कर नहीं सकता, ये ऐसे का ऐसा ही रहेगा। बोल बाबा मोटा महादेव की जय।
बहुत प्रयास किया, नहीं किल ठोक पाया कोई भी। जब तक बाबा का हुक्म नहीं होगा तब तक ये मंदिर बनेगा नहीं, ये जैसा है वैसे ही रहेगा।
जो मंदिर है ये बहुत ही प्राचीन का है और बहुत ही सालों पुराना है। ये बहुत ही जागृत मंदिर है। यहाँ पे आप जो भी मनोकामना लेके मांगेंगे वो आपका पूर्ण होना ही है। ऐसा कोई भी नहीं है जो मनोकामना पूरा नहीं होता है। और सावन तो स्पेशल है महादेव का, तो सावन में तो हर नागरिक ही यहाँ पे आएंगे, पूजा महादेव का करेंगे।
मैं कलकत्ता में दो हज़ार दो साल से रह रही हूँ, तब से मोटा भोलेनाथ के यहाँ पे दर्शन करने हर साल आती हूँ। सावन में तो आती हूँ, ऐसे मतलब जब टाइम मिलता है तब आ जाती हूँ।
तो जैसा कि आपने देखा ही कि यहाँ पर जो मंदिर है वो काफ़ी पुराना है और जर्जर हो चुका है, पर लोगों की जो श्रद्धा है वो बिल्कुल कम नहीं होती। लोग हर दिन यहाँ पर आते हैं। बाबा का जो साज श्रृंगार होता है वो हर दिन होता है और जो शाम की आरती यहाँ की होती है वो बड़ी विशेष होती है। अभी क्योंकि शाम की आरती के लिए बाबा का श्रृंगार चल रहा है तो मंदिर को फिलहाल बंद करके रखा गया है। जैसे ही श्रृंगार खत्म होगा वैसे ही आरती शुरू होगी। इसी के संग कैमरा पर्सन सुमन के संग मैं श्रीजा जायसवाल, Taaza T V, Kolkata.